हेलो एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. तो गाइज आज के वीडियो में जो है मैं आप लोगों के साथ बहुत छोटा सा वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम जो potli balls होती हैं उनको किस तरह से फिक्स करते हैं। ठीक है जी, आई होप कि आप लोगों के लिए जो है वीडियो हेल्पफुल रहेगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या करना है, मैंने यहाँ पर अपना नेक बना लिया है और placket बनाकर तैयार कर लिया है और एक तरफ से उसको सिल भी दिया है। तो आपने इस तरह से इसको रेडी कर लेना है और प्लेकेट्स मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ। और ये है हमारी potli balls जिसमें हमने डोरी को फंसाकर इस तरह से ऐसे तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, जो हमारा नेक है उसको हमने कितना ओपन रखना है वो हमने सबसे पहले देखना है। ये देखिए सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं कि हमने placket बनाकर तैयार कर लिया है और अब जिस साइड पे लगानी है हमने उस साइड को हमने रहने दिया है। ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, अब ऊपर से हम इसको नापेंगे जितना हमने छोड़ा था। तो मैंने ना तीन साढ़े तीन इंच जो है इसको ओपन रखना है ऊपर से। ये देखिए साढ़े तीन इंच जो है हम इसको ओपन रखेंगे, तो मैं वो नाप लूँगी कि ये बिल्कुल उतना ही है एग्जैक्ट। ये देखिए साढ़े तीन इंच हमने इसको ऐसे ओपन रखना है। तो सबसे पहले हम इस तरह से ऐसे रखकर इसको यहाँ पर एक पक्का लगा देंगे ताकि बिल्कुल भी हमारा इधर उधर ना जाए। ये देखिए इस तरह से। और अब हमने इस तरह से ये जो हमने potli balls तैयार किए हैं इनको लेना है और इसके अंदर ऐसे रखना है और इस तरह से ऐसे इसको स्टिच करना है। अगर आप लोग एक पैर वाले बूट से सिलेंगे ना तो आप लोगों का बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। ये देखिए इस तरह से। मुझे अभी भी कोई भी दिक्कत आती है स्टिचिंग में या मुझसे फिनिशिंग नहीं आती है तो मैं अपने पापा से ही पूछती हूँ। तो ये मैं उन्हीं से करवा रही हूँ, तो वो वीडियो नहीं बना सकते थे तो इसलिए मैं वीडियो बना रही हूँ और उनसे जो है ये स्टिच करा रही हूँ, क्योंकि उनके काम में ना बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। पता नहीं अभी मुझे और कितने साल लगेंगे उनकी जैसी फिनिशिंग लाने में, तो ये मैं उनसे ही करवा रही हूँ। तो देखिए कुछ इस तरह से वो कर रहे हैं और फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी, आप लोग देखिएगा। तो यही रीज़न है कि मैं इनसे करा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। अब जितना भी गैप आपने छोड़ना है ना, जितना गैप छोड़ के आपने ये potli balls जो है अटैच करनी है, तो आप इसको एक एक करके जो है इस तरह से ऐसे लगाते जाइए। और बाकी placket बनाने का जो है मैंने तरीका ऑलरेडी बता रखा है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लीजिएगा। ठीक है जी। ये देखिए इस तरह से हम इसको रखते जाएंगे और ऐसे हम जो है इसको सिलते जाएंगे। और ये potli balls किस तरह से बनानी है ना, इसका भी मैं एक वीडियो जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप लोग बताइएगा कि मैं शेयर करूं या ना करूं। वैसे तो ऑलमोस्ट सभी को आती ही होंगी ये, क्योंकि काफ़ी सारे ट्यूटोरियल हैं यूट्यूब पे मैंने देखे हुए हैं। तो देखिए अब जहाँ तक भी हमने इसको लगाना है ना, एक एक करके हम इस तरह से ऐसे इसको लगाते जाएंगे। ये देखिए, और फिनिशिंग आप लोग देखिए कि कितनी अच्छी आ रही है। मेरे से तो पता नहीं कब कब ऐसी फिनिशिंग आएगी, मेरे को तो समझ नहीं आता, जबकि मैं इतनी स्टिचिंग करती हूँ उसके बाद भी जो है मेरे पापा जैसी फिनिशिंग नहीं आती मेरे हाथों में। <laughs> तो देखिए अब हमने जो है इसी तरह से जो है अपनी पूरी placket तैयार कर लेनी है और लास्ट में हम जो है इसको पक्का कर कर इसको जो है रोक देंगे। ये देखिए इस तरह से। और देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा potli बॉल वाला placket बनकर तैयार है। और बैक साइड से भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये कैसा दिखेगा।
ये देखिए, ये फ्रंट साइड से कुछ इस तरह से दिख रहा है और बैक साइड से कुछ इस तरह से दिखेगा। तो जो भी इसके रेशे रह गए हैं, जो potli balls थोड़ी बहुत बड़ी थी, जो दिख रही हैं placket के बाहर, उसको आपने इस तरह से ऐसे कट कर देना है ताकि फिनिशिंग बहुत अच्छी आए। ये देखिए, क्योंकि स्टिचिंग का मतलब है कि फिनिशिंग बैक साइड से भी उतनी ही अच्छी होनी चाहिए। अब जो है इसमें कॉलर लगेगा, किस तरह से इसमें कॉलर लगेगा वो मैं जो इसका सैंपल है उसमें आप लोगों को दिखा देती हूँ। और कॉलर लगाना भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो देखिए जो हमारा नेक है वो बनकर कुछ इस तरह से दिखेगा, इस तरह से ऐसे इसमें जो है राउंड कॉलर आएगा।
कॉलर की भी वीडियोस जो है मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आप लोगों को, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो I hope कि जो है आप लोगों को आज का ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।